हलो गाइज मैं प्रभजुत को और वेलकम टू हेच जे न्यूज हर एक दिन की नई खबरे पाने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि इसकी वज़ा से आप और हम जुड़े रहें और आप तक नई नई ख कबरें पहुच पाई स्कुड रही है चांद धीरे धीरे छोटा आकार का होता चला जा रहा है चांद स्कुर रहे है चांद की बारा हजारत तस्वेरें पर ये शोद किया गया है दीरे दीरे धीरे कम होता जा उस पर जुर्रियां पड़ रही है लासा की ओर से चांद की खीची गई 12,000 तस्वीरों पर विशलेशन किये गए हैं आपको बताएं कि 12,000 तस्वीरों का विशलेशन करने के बाद एक बात सामने आई है और उन्होंने पाया है कि चंद्रमा के उत्री धुफ के पास चंद्र बेसिन में मारो फ्रोग्रेस में दरार पैदा हो रही है मारे फ्रोग्रेस में दरार हो रही है इसी वज़ह से यह अपनी जगा से खसक रहा है पिछले लाखो वर्षों में चंद्रमा 1.500 फोट यानि 50 मीटर तक सुकुड गया है यानि कि धीरे धीरे चांद में जुरिया पढ़ रही है उसकी वज़ह दरारों की वज़ह बताए जा रही है चांद का कारवी धीरे धीरे कम होता जा रहा है लाखों साल पहले होई चांद पर कुछ गतिविदियों की वज़ा से ऐसा हो रहा है अंतरिक्ष यात्रियों निससाट और निससे सक्तर के दशक में भी भुकंप की गतिविदियों को चांद पर नापना शुरू किया था उनका मानना था कि इस वज़े से चांद पर भुकंप आने की संभावनाई बढ़ जाती है कई विशाल देशनों में चंद्रमा का मारे फ्रोग्रेस एक मृत स्थल माना जाता है जैसा कि धर्ती के साथ है चंद्रमा पर कोई टेक्टॉनिक प्लेट नहीं है इसकी बावजूद यहां यह सब गतिविदियां से वेग्यानिक हैरान और परेशान है तो कैसी लगी आपको यह खबर कमेंट करके ज़रूर बताए अगर यह खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले थैंक्स फर वचिंग एट दे नियूज